hey guys welcome to physics in playground hey guys आप लोग देख रहे थे ldi head or ketone का तो ldi head or ketone का part 1 में ने डाल दिया है कुछ हद तक video मतलम कुछ हद तक पढ़ा चुगा हूं ठीक है और बागी का इस video में मैं फिनिस कर दूँगा ldi head or ketone और आप लोगों को इनवर्गेनिक है इस ब्लोग का मिल गया होगा offline test उसका answer की भी आज ही upload हो जाएगा ठीक है आज मैं upload कर दूँगा और आज 28 है ठीक है ठीक है और solution भी मैं समझा दूँगा पहले मैं theoretical कुछ point लिगवा दूँगा तब ही solution सम्झाओंगा ठीक है तो हम लोगी स्टार्ट करते हैं दूँगा तो रिमंटेमं रिएक्शन तक हो गिया था अब हम लोग आते हैं रोजमंट डिदक्शन रिएक्शन में ठीक है ठीक है ठीक हो जितना भी यह सब रिएक्शन होता है तो यह देखो कुछ ऐसा बनेगा लिएट सी यह चो तो इजी टाइल को राइट से इन प्रेजन सफ्टू पीडी बीएसो फोर क्या ची होगा रिड्यूस करके बन जाएगा लडी हाइट ठीक है तो यहां क्याच होता है रिडक्शन होता है तो याद रखना ठीक है रोजे मंद रिएक्शन है इंपोर्टेंट रिएक्शन है ठीक है रोजे मंद रिएक्शन ठीक है ठीक है ठीक है चलो यह हो गया पॉर्ट नमर वहना अब हम स्पीडली देखते हैं ठीक है अब क्या ची होता हम मान लोग की sinide होगी है यहां पर sinide होगी है तिक ना अलकाइल sinide है उसमें हम लोग अगर SNCL2 या होते जाएगा तो पहले क्या ची होते जाएगा देखते चलो पहले मैं direct product लिग देता हूँ उसके बाद तोड़ा सा mechanism बता दूगा तो product आएगा अप लोगों का RCHO LDID है ठीक हम mechanism क्या बोलता है इसमें होता है क्या ची है कि जहां पर RC triple bond in है ठीक है इन है न जी तो वहाँ पर क्याची होगा जहां हम लोग इस डूओ इस डूओ इस सील डालेंगे तो वहाँ पर bond break होगा और कुछ ऐसा formation हो जाएगा एक bond टूड़िए ठीक है एक bond टूड़िए ठीक है एक bond टूड़िए ठीक है तो यहाँ पर आगे र रियक्ट करवा देंगे हम लोग अमोनिया के साथ ठीक है और जो OH है वो हम लोग CH plus के साथ रियक्ट करवाएंगे तो मान लोग कि 2 mol of OH minus और 2 mol of H plus तो 2 mol अगर हम लोग रियक्ट करवाने लगें 2 mol इसके साथ और 2 mol इसके साथ तो क्या अची करेंगे bond टूड़िए ब्रेक हो जाएगा तो आर यहाँ पर आ जाएगा यहाँ CH 1 OH यहाँ और 1 OH यहाँ पर टोटल चारबंड होगे प्लस NH3 यहाँ पर आ जाएगा ठीक है आगे है क्लियर सी बात है अभ क्या ची होगा कि हम लोग रिमूबल और वाटर कर देंगे क्या ची कर देंगे water को पानी इसमें से निकाल देंगे मींस क्या अची होता है Dehydrogenation कर देंगे मद्फरोचीञ पिर तो सुन होंगे गर्में के सिज़न में चरी से पानी कम जाता उसको डियाइडरेशन थो बस हुआ ही हम लोग करेंगे डियाइडरेशन ही में से कर देंगे तो बाटर निकाल देंगे तो यहां से आजयेगा अर शी एचो टिगे र शी एचो प्लस एने सी टिगे याद रहने मेजर कंपाउंट बन रहा है ल्डी है माइनर कंपाउंट आता है अमोनिया तो फॉरमेशन ऑफ अमोनिया र शी ट्रिपल बॉर्ण अलकाइल साइनाइड एसें सिल तुए चिल और वाटर से आता है टिगा और इ अब देखो अब थोड़ा सा कुछ important बात है आप लोग सुने होगे और आप लोग पड़े भी होगे क्या ची होगा वह मैं नाम बताऊंगा क्या पड़े हो या कि सुने हो पर सुने हो इस रियेक्स में ठीक है तो मालो यह जैसे कि एक फिनोल है फिनोल के साथ था हिट्रोजन ह इसे हम लोग बोलते है ओ एक यह होगे फिनोल उसके साथ हम लोग अलकाइल प्लस ख्लोराइड अलकाइल ख्लोराइड डाल दिया और उसमें हम लोग क्याची टाल दिया अल-C-L-3 तो अभी इसमें क्याची होगा कि आर-C-L जो है वह आर-C-L माइनस में टूटेगा तो य होगा यहां से डेरेकली ओ-H-Drouper जाएगा और बिवह हो एक रिख सकता हमाट यह बंदा है आप सम्झद पॉइंट नंबर वाहिस पॉंड नंबर वाहिस समयने इहा होता इसमें इंच्छाह घ्टा हूं relationships दिंघ तो समझना पर नंबर वाइस वे दो यह बला तो समझ में आगए होगा यह समझ में आगिया यहान देखो यहाँ है यहाँ हैं हैड्रोजन और हैड्रोजन से हैडेटेहईं निकाल पहले हम रोग के एच् You बना लिए और हम प्छे में जोड़ें ही नहीं कि तोटली फपीनोज़ और यहाँ पर हट्रोजन में लिग देरा हूँ ट्रॉछ अब में बूछय करते हैं यहाँ हम कहाच्य करता हूँ यहाँ you और बड़ा compound जोड़ता हूँ CH3, CH2, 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 CL, ठीक है ना तो यह मैं जोड़ दिया और यहाँ पे LCl3 डाल दिया है और Enhydrous डाल दिया है चलो Enhydrous पुरा लिखी देता हूँ ठीक है तो यहाँ पे बता हूँ क्या compound बनेगा ठीक है तो आप लोगों ने बना लिया होगा ठीक है तो आप बहुत सारे स्टुडेंट जो बनाए होगे वोगे क्योंगे वोगों क्योंगे कि जैसा मैंने यहाँ पे समझाए वही यहां पे क्योंगे कि HCl रिमॉफ की होगे ठीक है और यहाँ से अल्काइल गरूप ले जाकर जोड़ दिया हूँ कहने का मतलना में हैं पर फिनॉल होगी हैं, यहां पर CH2CH2CH3, ऐसा बना दिया होँगे तिक न, ऐसा ही भना यहां से CL रिमूफ की होँगे, CL पर negative charge और यहां पर positive charge यहां पर वही क्वाइप की होँगे, इधर की और negative charge डाल दिया है, एच पर positive H को ले जाके CL के साथ जोड़ दिया है, और यह वाला positive charge फिनॉल के साथ लगा दिए तो यह बिल्कूल गलत है इस तरह से नहीं बनेगा एकदम गलत है देखो इसमें होगा क्या यहां पर आगी है CH3, CH2, CH2 और यहां पर आगी है CL तो यह तो बॉंड इदर तोड़ेंगे तो यहां पर आगा negative और यहां पर आगा positive तो तो क्या एक बात बताओ number of alpha hydrogen यहां पर कितना है दो alpha hydrogen है तो ठीक है अगर हम लोग इसे CH3 प्लस यहां पर लगा दें और यहां पर CH3 कर दें तो number of alpha hydrogen will be 6 तो more stable कौन सा होगा 6 वाला alpha hydrogen ज्यादा stable होगा तो यहां पर क्याची होगा जो positive charge होगा होगा shift करेगा कैसे shift करेगा एक hydrogen जो इसे CH2 है तो CH2 से एक hydrogen हम लोग निकाल देंगे ठीक है hydrogen जैसे हम लोग निकालेंगे तो यह बाला positive के साथ यहां negative पाइबंड बनाएगा पाइबंड के साथ फिर से हम लोग डिलोकलाइच करके positive charge लाएंगे means removal of hydrogen यहां से करते ही एक positive आजाएगा ठीक और हो hydrogen कहां ले जोड़ देंगे CH2 लास्ट भल में जोड़ देंगे तो number of six of hydrogen तो आप क्या करेंगे कि यहां पे phenol के साथ hydrogen था तो phenol के साथ hydrogen को तो रिमूफ करेंगे और CH2 के साथ जोड़ देंगे यहां पर आजागा negative ओब यह नेगे टिव जाए यहां प्लस के ज़्चाइगा means phenol यहां पर होगी और यहां पर 2 Re C加3 हो गया और यहां पर 2 Re C Toddy को इस तरह से बनाना लाकि एस ततरह से बनाना मंदब दिमाग बस खुला रखन ne बहुत तरीका से गुमा के जैसे यहां पर मैंने डारेक्ट कर दिया कि RCL है तो यहां से हम CH3 डारेक्ट ले जा के जोड़ दियो फिनॉल में H8 आगे तो वहां मुद्दा बनता था कि कोई प्लस का मनें अलफा हिड्रोजन को कोई खेला नहीं था ठीक है पर यहां पर खेला है अलफा हिड्रोजन का ठीक है इसके कारण हम लोग यहां पर यह की है ठीक है ठीक है तो इसे हम लोग क्या ची बोलेंगे इसे हम लोग बोलेंगे फृडल क्राफ्ट अलकाईलेशन ठीक है अलकाईलेशन ठीक है अब एक और आथा है फृडल क्राफ्ट एसाईलेशन ठीक है friction मैं पृदक बना देता हूं सबस्क्राइब मैं मैंकनीम समझा दूंगा है C Dobble Bound O CH2CH3 एक है यह हो जाएगा आप लोगों कर ठीक है प्रोटक्ट अब कैसे हो रहा है आप समझो समझ में आ गया किसे हो रहा है यहां पे क्या हो रहा है कि यह जैसे मालो हार रोगया यह आर हो गया cdbond O हो गया और यहां पर CL हो गया ठीक है क्लियर वात है तो इसमें क्या ची होता है कि यह CL ऐसे टूटता है CL पर नेगेटिव आता है RC double bond O पर positive आता है और यह positive charge फिर यहां पर आएगा किया ची यहां sorry यहां यहां negative और हच पर दो पर चाहिए तो जो इस पर प्लेटिव वह तो नेगेटिव के साथ मिल्किए C-C-L bond फॉर्म कर लेगा और यह ठत जाएगा और यह पोजिटिव आला फिनोल के साथ जुड़के हैं ऐसा बन बना लेगा means तो सी के साथ डबल बूंद हो जाएगा यह ट्रिक आप याद रखेगा तो आप से कभी कोशन गलती नहीं होगा ठीक है अब मालों जैसे और कुछ क्या कर सकता है इसमें कि इम ची एक्स ग्रिग्नारास प्रिजेंट लगा दिए थिक आप यहां पर कर दीक ताइलगर करलाद रखेगा तब हम दोग लोग देखो क्या ची कर यहां से वह नहीं होगाम जाएगा मैंकनी रहेगा मैणस रहागा यहां प्लस रहेगा और यहां प्रुडक्ट क्या होगा आर तो आर रहे गई प्लस केच हो जाएगा सी एच आर आजाएगा प्लस C डबल बोंड ओ और अर टिकला Mg x यहां से डारीक्ली रिमूफ कर जाएगा सी यहां पर जूड़ जाएगा CH3-COO2-CALC, डाल दी, और हम लोग क्या ची करती है, इसे heat कर दी, तो क्या चाहिए जाएगा, कैलसियम कार्बोनेट, प्लस CH3-COO-CH3, ठीक है, तो यह तो खैर अलग चीज़ है, इसे छोड़ दो, Friedel Craft Alkylation समझ में आगे, और यह था Friedel Craft Asylation, ठीक है, Friedel Craft Asylation, तो दोनों चीज़ समझ में आगे, ठीक है, ठीक है, टोटली मैं मैं मैंकरीम्स के साथ संजा दिया, ठीक है, तो इसमें कोई confusion नहीं होना चाहिए, एक मैं homework में question आप लोगों को दे दे रहा हूँ, आप लोग बनाएगा, और बना लीज़ेगा, बहले आप लोग comment किजिए, या मत किजिए, ठीक है, कोई बाद ने, पर बना लीज़ेगा, अगर वीडियो देखते हैं, तो solve करने में कोई हर्ज नहीं है, ठीक है, बना लीज़ेगा, अब आगे बढ़ता हूँ, पक्का, यहां तक लियर है, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, अब देखो, अब एक चीज़ेगा, समाहिना, ठीक है, इंपोर्टेंट है, नीट में भी पूचा है, recent 2017 में पूचा है, ठीक है, नीट में, और मैं थोड़ा सा बता हूँगा, क्योंकि मैं इस पे 15 मिनट का एक lecture बना चुगा हूँ, ठीक है, तो जल्दी से देखो, यहां पे CH3, CHO है, ठीक है, ठीक है, और वही वे, अपने पूपर ढल दिया, और सिंगल बन के साथ हइटूर्चन है, ठीक है, ठीक है, खोल दिया, मैंने CHO को, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो अप्ल्द पी आची होगा, कि यह लोड़ा, जो पाइब और है, तो यह पाइब आओड को मैंने बेज दिया, उपर की और यहा और हर अपता में एक बार रिवीजन हो जाएगा, मैकनिस्प कैसे करते हैं, तो क्लियर हो जाएगा, तो सब चीज सोचा समझा, जीजे मेरा, इसलिए मैं ऐसे करके, वीडियो डाला करता हूं, तो कोर्स आपका कम्प्लीट हो जाएगा, टेंशन मर लेजेगा, तो मालनेजिए यहाँ पर आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, और यहाँ पर फिर ऐसे तोड़ देंगे, तो यहाँ पर आ गिया नेगेटिव और यह एच पोजिटिव, अब जो एच पोजिटिव और हम लोगों ने क्याख यहाँ हो जोड़ दिया, मिंस कैचिक फॉर्म कर गिया, यहाँ वह ओ एच फॉर्म कर गया ठीक है एकदम अराम से समझें और यह वहला तब हम पॉण्ड ऊपर की उद ले जा रहे थे तब यहां पर पोजिटिव चार्ज आएगा कार्बन के पास अभी एक पोजिटिव चार्ज यह नेगेटिव चार्ज यह साथ कार्बन के साथ जाके बों कुछ आप लोगों को एसा बॉन बनता हुआ दीखेगा इसा बॉन बनता हुआ दीखेगा जिएचरी सीएच ड्व ओएच यह पर आजाएगा सी-एच डू और यहां पर आजाएगा सी हे चों ठीक है यह चीज इतना समझ में आगए तो यहां पे। यह बोलते हैं कोई बी कंपाउंद के साथ कोई एक्टिव हैड्रोजन जूड़ा हो तो इसे आलफा हैड्रोजन बोलते हैं और उसके बगल वाला गामा ठीक है ठीक है यह हो गया यहां तक अब इसके ज़स थोड़ा सा आगे पूछ दिया था इसे अगर हम लोग हीट करा दे तो क्या होगा इसे अगर हम लोग हीट करा देते हैं तो समझेगा मैकनीज यहां पर एक CH2 है तो CH2 को एक हाइड्रोजन में उपर क्यूर लिग दिया और एक क्या है यहां से होगा REMOV-O-O-O-O-O-O-O-O-O-T-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O-O यहां पर पाई बन बने तो क्या चुछा जागा यहां पर चुछाज गया और यहां पर कैच चुछ गया चुछ टिक है किलीर है साटि बाते है और यह हम लोगों का अल्डोल कंडन सेशन रियेक्शन अल्डोल कंडन सेशन रियेक्शन ठीक है यह हम लोगा अब मैंने 15 मिनुट का एक वीडियो बनाया हूँ बना दिया हूँ ठीक है अल्डोल कंडेंसेशन पे आप लोग सर्च कीजिएगा अल्डोल कंडेंसेशन बाइ फीजिक्स इन प्लेग्राउंड फीजिक्स इन प्लेग्राउंड तो आप लोगों को मिल जाएगा ठीक है ट्रिक बता देंगा ट्रिक बता दूंगा तो समझ में आ जाएगा देखो होता है कि एक CH3 ग्रूप है और यहां पे C है और यहां पे O पे माइनस है यहां पर OH जूटा हुआ है और यहां पर हैड्रोजन लगा हुआ है और यहां पर C double bond और OH और H यह तो क्या ची है LD है सबको मालम चल गया होगा ठीक है तीक है अब देखो क्या ची होगा इसमें कि यह वहला जो negative charge है negative charge हो मैं यहां पे लाओंगा और यहां पे लाके double bond pi bond बनाओगा तो यहां पे pi bond आ गया और यह जो bond है यह वहला bond में ले जाके hydrogen यहां पे जोड़ूंगा ठीक है means hydrogen तोड़ते हुए मैं यहां पे जोड़ूंगा ले जाके ठीक है तो यहां पे क्या ची आने वाला CH3 तो आ गया यहां पे आ जागा double bond के साथ हो और यहां पे OH ठीक है यह वाला OH को मैं यहां लिग दीगा प्लस यह वाला bond लेगे तो hydrogen चा के साथ बना दिया means hydrogen यहां hydrogen यहां यहां गया double bond हो ठीक है इनना तक क्लियर हो गया अब क्या ची हो रहा है अब होगा समझो कहानी यह वाला bond जो था यह वाला bond ऊपर की और भेज देंगे मतलम यह वाला bond ऊपर की और यहां पहेगा negative charge यहां पहनी पहेगा, single bond तो single bond मैं एक bond हटा दे रहा हूँ ठीक है, एक bond हटा दिया हमें यहां से ठीक है यह हो गया यहां पर जो की slowest step फिर होगा जो की rate determining step होगा यह वाला चीज अब यह वाला चीज slowest step होगा rate determining step होगा समय में आ रहा है बात यह step slowest step होगा rate determining step होगा अब यहां पर मैं क्या चीखरूँगा 50% of NaOH, NaOH लगाऊँगा तो यहां से क्या होगा कि यह जो hydrogen है, यह hydrogen टूटेगा और Na plus के साथ जाके जूटेगा मिन्स देखो कैसे टूटेगा, यहां से OH connected है, OH connected है तो negative charge की दर की ओर, O की ओर, ठीक है, O पहाएगा negative, H पहाएगा positive ठीक है, तो वो हो गया, और यहां पहाएगा Na plus, यहां पर OH minus, OH minus इसके साथ react करेगा, तो क्या चीख बनाएगा, H2O बनाएगा, H plus और OH minus मिलगे, क्या बनाता है, H2O बनाता है, तो मैं बार बार बोलते आ रहा हूँ, तो यहां से क्या चीख आएगा, यहां से हाएगा, CH3C double bond, O यहां पहाएगा, O minus और यहां पहाएगा, Na plus, ठीक है, Na plus, तो यह क्या चीख हो गया, है, E acid हो गया, ठीक है, sodium acid बोलते हैं, ठीक है, इसे sodium acid, ठीक है, तो इसका कहानी यहां तक हो गया, क्लियर, अब इसका कहानी क्या होगा, इसमें क्या होगा, कि CH3, यहां पे negative charge है, तो एक H plus होगा है, यह H plus जाके, है, water बना लिया, ठीक है, कोई दिकक नहीं है, और हम लोग क्या करसें चे हैं, कि इस H plus को ले जाके, हम लोग यहां पे भी react करवा सकते हैं, तो अगर हम लोग यहां पर react करवाँंगे, तो CH3, OH है तो यह क्या चीख होगा, एडिया तो क्याची फोय मीच ये लिया ये जागह अल्कुहुल इतैक है तो क्याची फोय मीचे लिया है याई गस्ता कार्बं नहीं बन रहा है यहां प laissezबहरा बंद और और इंस्ट अस्टता क्रशिमें वह अजानी चाहरो रीक्षिन कार्बंद चाहरो ये दिन डmostAd किसमें ने बनता है कैनी जारूरी एक्जन में इसी टाइप का कुशन पूछा अभी तक ठीक है और मैं एक चीजी इसमें बता दे रहा हूं कि और किस तरह का पूछ सकता है सायद में भी ठीक ना अगर हम लोग इसका रिडक्षन करवाते हैं तो एक कुशन आप पढ़े होंगे रिडॉक्स रिएक्षन में पढ़े होंगे रिडॉक्स रिएक्षन किसे कहते हैं रिडॉक्स रिएक्षन उसे कहते हैं जहाँ पर सेमल्टेनियसली ऑक्सिडेशन भी हो और रिडॉक्षन भी हो ठीक है ऑक्सिडेशन भी हो और रिडॉक्षन भी हो ठीक है या ऑक्सिडेशन दोनों का प्रोड़क्षन देता हो वो कैस यह एकदम निवली फॉर्म कोश्यन है जो कि मैंने बनाया अभी ठीक ना पढ़ाते है पढ़ाते मुझे आ गया शायग में पूछ सकता है ठीक है तो इसे हम लोग लेंगे डिडॉडॉक्स डियेक्शन में कैनी जारो रियेक्शन देखो ऑक्सिडेशन करता तो एसी बनाता है अब यहां पर हम लोगा कैची बीए ओएच का होल 3 मालो बीए ओएच का होल 3 लागा दिया ऐसा भी पूछ सकता है तो हम लोग एची करेंगे सी सी डवल ओ का होल 2 बना दिये प्लस बैरियम लागा दिये पुजिटिव चार्ज ले जाके जोड़ दी और कुछ नहीं की है ठी हम लोगो को मनाना ऊल्कोछ बनाना है तो दीत लौ ine चिस बना दिया यहाँ पर आगे यहां पर आगे लकोष्ट तो इसी टाइप के फूष्ण वंते हैं और यहेगोद एक संवी प्लस करते हैं लास्ट दीक है और एक मिलीव बनाऊंगा जहें है शिए सदया भी है जोनों स सदी में डलेगा, सदी में क्या 2-3 गंटे के difference में डलेगा, या में भी एक दीन के difference में डलेगा, पर डल जायागा, एक दीन से ज्यादा difference ने जायागा, ठीक है, तो इतना सारा important था, आप लोग लिखते चलिएगा सब चीज़ ठीक है, और बात रहा, जो नए student ओंगे, please subscribe किज जो पूराने होंगे वो प्लीज सेर कीजिए गटिक ना शेयर कीजिए का क्या मैंने जो प्लैन बनाया वो प्लैन पर हम लोग इस संबर से काम करेंगे ठीक है अब प्रिबिएस एर के भी कोशन सॉल्व करना ही स्टार्ट करेंगा और कोई कन्फूजोन होगा तो कॉमेट में और मैं एक प्लैन बना के आप लोग को डाल दूंगा तिक नव मैं क्या पूलना चाह रहा हूं कि जो टॉपिक में आप लोगों कोन्फूजन है कॉमेंट किजिए मैं उस पर वीडियो बना दूंगा अब तेखे क्योंकि आप ज्यादा बाचा नहीं है कुछ-कुछ चैप्ट